नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हिंदी साहित दिवारता में दोस्तो आज हम डिसकस करेंगे हिमाच परदेश में हुई जे बीटी टैट की परिक्षके बारे में और इस वाली वीडियो में हम सिर्फ आपका section 3 है जो हिंदी वाला portion है उसको देखेंगे और इसके साथ ही साथ जो आपका GK और EBS वाला section है उसको हम discuss करने जा रहे हैं और इसके तुरंत बाद हम जो दूसरे section है उनको भी आपके बीच में लेकर आएंगे तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं प्रशन संक्या 61 से और देखते हैं कि प्रशन किस त्रेके का पूछा गया था तरगत आते हैं तो यह हैं आपके गुणवाचक विशेशन विकल्प नंबर A इसका सयुत्तर होगा प्रशन संक्या 65 है देखिए निज की भावाचक संग्या है तो निज का जो भावाचक संग्या होती है देखिए यह था आपका निजत्व यह वाला प्रशन जो है दो दिन पहले ही पूछा गया था ठीक है जो आपका कमिशन हुआ था टीजी टेट उसमें यह पूछा गया नेक्स से दिखिए तुलसी दास त्वारा रचित रामचरीत मानस को किस भाशा में लिखा गया है तो रामचरीत मानस जो है वो अब्दी भाशा में रची गई है अगला प्रशन है दिखिए प्रशन संख्या 69 नीलकंट शब्द में कौन सा स्मास है तो नीलकंट शब्द में जो स्मास है देखी यह आपका बहुबरी स्मास मतलब दोनों स्मस्त पद परधानना होकर तीसरे पद को क्या करते हैं जहांपर दर्शाते हों तो नील कंट नीला है जिसका कंट किसका है वो शिपजी का है तो ये बहुबरी है ठीक है विकल्प नमबर डी इसका सही उत्तर जाती वाचक संगया विकल्प नंबर C इसका सही उतर होगा हलांकि हरिचंद्र एक व्यक्ति है लेकिन यहां पर व्यक्ति न रहकर वो क्या हो गया है जाती वाचक बन गया है जाती सूचक बन गया है कि जो सच बोलता हो सच बोलने वालों की जाती में वो आ गया है इसलिए य अधिकांश लोगों का यही वीचार है अगर इस तरीके से देखा जाए तब तो यह बिल्कुल सही है अगर इस तरीके से देखा जाए कि अधिकांश लोगों के यही वीचार है तब यह शाय थोड़ा अलग हो सकता है पर फिर भी मुझे लगता है कि यह इसका सही उतर होना च क्योंकि जिस भी वाक्या के बीच में की लग जाता है तो वहां पर क्या हो जाता है आपका मिश्र वाक्या हो जाता है और पहला जो पूरा वाक्या का जो पहला भाग है वो दूसरे वाले भाग पर आश्रित होता है गुरु जी ने कहा हमें मालूम नहीं है कि क्या कहा जब हम विकल्प नमबर D, वैभाव, वैभाव मतलब यश्कीर्थी, नेक्स ते दिखिए 75, जिसकी लाटी, उसकी भेंस वाक्या में कौन सा सर्वनाम प्रियुक्त हुआ है, तो ये है दिखिए, संबंध वाचक, है ना, जिसकी और उसकी, दोनों के बीच में क्या है, आपस में संब पानी की चक्की, है ना, नेक्स है दिखिए, हे भगवान रक्षा करो, वाक्या में कौन सा कारक प्रियुक्त हुआ है, तो इसमें जो कारक प्रियुक्त हुआ है, दिखिए, पोहुआ आपका संबोधन कारक, ठीक है, विकल्प नमबर C, इसका सही उतर होगा, 79 है दिखिए, हिंदी की चिंदी निकालना मुहावरे का अर्थ है किसी बात की तेह तक पहुंच सरी बात का बतंगड मनाना विकल्प नंबर C इसका सयूतर होगा आप चाय पीएंगे या कॉफी वाक्य है तो ये है देखिए आपका संयुक्त वाक्य विकल्प नंबर B इसका सयूतर होगा प्रशन संक्या 81 है देखिए लड़किये शत्रंच का खेल देख रही है रिखांकित क्रिया का भेद है तो ये है आपका अकर्मक क्रिया विकल्प नंबर A इसका सयूतर होगा बंदव गुरुपद पदुंपुरागा सरूची सुवास सरस अनुरागा उप्रशन पंक्तियों में कौन सा चंद प्रियुक्त हुआ है तो देखिए इसमें जो चंद प्रियुक्त हुआ है वो हुआ आपका विकल्प नंबर B चौपाई वाक्याश के लिए एक शब्द लिखिए अमरित के समान वचन वचनामरित विकल्प नंबर D इसका सयूतर होगा नेक्स से दिखिए 84 निमलिकित में से कौन सा विराम चिन उधरन चिन है तो विकल्प नंबर C इसका सयूतर होगा उधरन चिन है B कोश्चक है A आपका पूर्ण विराम है और D आपका अर्द विराम है ठीक है C इसका सही उतर होगा प्रशन संक्या 85 देख लेते हैं देखिए काली घटा का घमंड घटा पंक्ती में कौन सा अलंकार है तो ये आपका यमक अलंकार है इसमें ठीक है विकल्प नमबर इसका सही उतर होगा कवीता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है किसके मत अनुसार है तो ये बात कहिए कवीता के समन्द में सुमित्रा नंधन पंत जी ने विकल्प नमबर इसका सही उतर होगा और पंत जी को प्रकृते का सुकुमार कभी भी कहा जाता है देखिए प्रशन संक्या 87 है व प्रशन संक्या 90 है ये हिंदी का आखरी प्रशन है लाख का घर राख होना मुहावरे का अर्थ है तो इसका जो सही उतर होगा देखिए विकल्प नमबर इसका बिल्कल सही उतर होगा तो हिंदी वाला पोर्शन यहीं पर संपन होता है अब देखेंगे हम आपका जो जी के और EBS वाला पार्ट है उसको, उसके बाद है देखिए प्रशन संख्या 121 सेक्शन 4 का है ये EBS और आपका जो GK and EBS है, ठीक है, उसमें देखिए सालार जंग म्यूजियम कहां पर स्थित है, तो इसका जो सही उतर होगा देखिए विकल्प नमबर B हैदरवाद में, 122 प्रशन है बाल मजदूरी का समद्ध भारतिय समयदान के किस अनुछेद से है, तो इह है विकल्प नमबर A, अनुछेद 24, हिमाचे प्रदिश का पहला मेगा फूड फूड फार्क किस जिले में बना, तो देखिए इसका जो सही उतर होगा वो होगा आपका विकल्प नमब उनाजिला की पहाडियों का क्या नाम है यह है शिवालिक विकल्प नमबर B, इसका सही उतर होगा नेक्स से दिखे टोडरमल किस से संबंदित थे तो यह थे आपका विकल्प नमबर C, भूराजस्व सुधार अशोक ने बौत धर्म के प्रचार के लिए किसे श्रीलंका भे इसका सही उतर है देखिए स्मोद्र गोप्त विकल्प नमबर C, बकसर का युद कब लड़ा गया था तो इसका जो सही उतर है विकल्प नमबर C, 1764 में, 131 प्रशन है देखिए सही उतराष्ट संग सुरक्षा परिशत के अस्थाई सदस्यों के स्थंख्या कितनी है, तो अ 133 प्रशन है देखिए हिमाच प्रदेश के कि जिले में केंद्रि विश्विद्याल्या का निर्मान किया जाएगा, तो यह आपका जिला कांगडा, विकल्प नमबर B, सयुत्तर होगा, पंचतंतर की कथाओं का संकलन किस ने किया है, तो यह किया है देखिए विकल्प प्रशन है ज्यान पिट पुर्शकार किस क्षेतर में प्रदान किया जाता है, तो यह आपका साहित्या के क्षेतर में प्रदान किया जाता है, ठीक है, निमी लिकित में से कौन सी चटान संगमरमर में परिवर्तित होती है, तो देखिए विकल्प नमबर B है चूना पत्थर है तो इसका जो सही उतर होगा देखे विकलप नमबर D मिश्रित विटामिन A की कमी के कारण कौन सा रोग होता है तो यह है आपका रतौंधी रोग भारत के सरवोच न्यालय के प्रत्थम न्यायधीश कौन थे तो यह है आपके H.J. कानिया विकलप नमबर A इसका सही उतर मानव की लाल रूदी कणिकाओं या RBC जो रेड ब्लड सेल्स होती है कि आयू औसत निमिलिकत में से कितनी होती है तो देखे इसका जो सही उतर होगा यह होगा आपका विकलप नमबर D 123 जहांजर किस जिले का प्रसिद नरीत्य है तो यह है आपका चमबा जिले का नेक्स है इसका विकलप नमबर B 42 संजोधन इसका सही उतर होगा 146 प्रशने देखिए 10 पंच का संस्थापक किसे माना जाता है तो इसका सही उतर होगा विकलप नमबर D कुतुब दीन एबक तो यह है 10 पंच का संस्थापक संसथ के सियुक्त अधिशन को कौन संबोधित करता है तो इसका सही उतर होगा विकलप नमबर D 148 का D प्रशन संग्या 149 से देखिए कौन सी परवर्श रिंकला एशिया और यूरोप को अलग करती है तो यह है आपकी देखिए विकलप नमबर A इसका सही उतर होगा युराल क्लियर है आखरी जो प्रशन है देखिए इस वाले पोर रखा है और इसके तुरंत बाद हम दूसरे जो सेक्शन है वो आपके बीच में लेकर आएंगे वीडियो कैसा लगा आपको जरूर कमेंट सेक्शन में जाकर यह बताना है अगर मुझसे कहीं गलती होगे तो मैं चाहूंगा कि आप भी उसका सही उतर मुझे बताएं ताकि ह पर एक विद्याती तक सही उतर पहुंच सके फिलाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों जल्दी हाजिर होंगे तब तक के लिए शुक्रिया जय हिंद